हाँ, तो ह्यूमन ज्योग्राफी कंप्लीट होने के बाद में इंडिया पीपल एंड इकोनॉमी वाला जो बुक है आपकी, उसका चैप्टर नंबर फर्स्ट में स्टार्ट कर रहे हैं और लगातार आपकी अभी के अभी कैप्सूल सीरीज कंप्लीट होने वाली है। चैप्टर फर्स्ट का नाम है आपकी जनसंख्या वितरण, घनत्व, वृद्धि और संगठन। पॉपुलेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन है उसका, डेंसिटी पढ़ेंगे और ग्रोथ और कंपोजिशन, ठीक है। इसके अंदर पहला क्वेश्चन लेते हैं कि भारत सरकार की युवा नीति का वर्णन कीजिए, describe the youth policy of government of India, ठीक है। बहुत ईजी छोटे छोटे कैप्सूल है कि देश में राष्ट्रीय युवा नीति फरवरी 2014, डेट जरूर याद रखना, में आरंभ की गई थी। और इस राष्ट्रीय युवा नीति में 15 से 29 ईयर भी याद रखना, कितने साल के युवाओं को रखा गया, 15 टू 29 ईयर्स के आयु समूह को युवा के रूप में परिभाषित किया गया है। इसके बाद में युवा नहीं रह जाएंगे, 15 से 29 के बीच में रहेंगे। और ये युवा नीति भारत के युवाओं के लिए एक समग्र दूरदर्शी प्रस्ताव रखती है। इस नीति का मुख्य उद्देश्य देश के युवाओं को अपनी पूरी क्षमता का उपयोग करने के लिए सक्षम बनाना और उनके द्वारा भारत को राष्ट्रों के समक्ष अपना उचित स्थान प्राप्त पर, प्राप्त करने में सक्षम बनाना है। ये मेन इसका ऑब्जेक्टिव है। तो एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, तो देखो यहाँ से तो इसका ऑब्जेक्टिव है, यहाँ से इसके पहले तो इसकी इन्फॉर्मेशन है और यहाँ से इसका जो उद्देश्य ऑब्जेक्टिव शुरू हो जाता है। तो ये नेशनल पॉलिसी हो जाएगी। The main purpose क्या है आप समझ गए, फिफ्टीन टू नाइनटी या nine twenty nine years, fifteen to twenty nine years याद रखना और फरवरी 2014 याद रखना, ठीक है, फैक्ट जरूर याद रखना। फिर है जनसंख्या वृद्धि के आधारभूत घटक कौन कौन से हैं, what are the basic components of population growth. तो देखो दो समय, पहली बात तो अपन जनसंख्या वृद्धि की डेफिनेशन लिखेंगे, सीधे उनके घटक या कंपोनेंट पे बात नहीं करेंगे। तो दो समय बिंदुओं के मध्य किसी क्षेत्र विशेष में रहने वाले लोगों की संख्या में जो परिवर्तन आता है उसे हम जनसंख्या वृद्धि कहते हैं, और जो समय के साथ निरंतर घटती या बढ़ती रहती है। जनसंख्या वृद्धि के बेसिकली दो घटक हैं, ठीक है, यानी कि growth of population is the change in the number of people living in a particular area between two points of time which keeps on increasing and decreasing with time. Population growth has two components, namely कौन कौन से, पहला प्राकृतिक वृद्धि है, नेचुरल ग्रोथ है, अभिप्रेरित अनुमानित वृद्धि है, यानी कि जिसको अपन इंड्यूस्ड ग्रोथ भी कह सकते हैं। प्राकृतिक वृद्धि कि जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि दर को अशोधित जन्म और मृत्यु दरों के अंतर के आधार पर ज्ञात किया जाता है, ठीक है, प्राकृतिक वृद्धि वो हो जाएगी, यानी the natural growth of population is analysed by assessing the crude birth and crude birth and death rates, इनके जो बीच में अंतर आता है, यानी कि जो अशोधित जन्म दर है और अशोधित जो मृत्यु दर है उनके बीच में कितना डिफरेंस है, बस उसी वही प्राकृतिक वृद्धि निकल के आती है उससे, ठीक है। और दूसरी अभिप्रेरित अनुमानित, तो जनसंख्या की अभिप्रेरित को किसी दिए गए क्षेत्र के लोगों में अंतर्वर्ती और बहिर्वर्ती संचलन, यानी कि कितने लोग आए कितने लोग चले गए, इस पर डिपेंड करता है, ठीक है। Induced growth of population expand by volume in inward और आउटवर्ड, ये भी पता चलता है ना भाई, खूब सारे लोग जैसे यहाँ से कहीं दूसरी जगह बस जाते हैं फिर वहाँ पर रहने लग जाते हैं, या फिर खूब सारे लोग वहाँ से आके यहाँ के बसने बसने लग जाते हैं, तो ये सब बातें इसी में आती है।
एक एक कायिक या कृषि घनत्व से आप क्या समझते हैं, लिखिए, काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है। What you understand by physiological and agriculture density, ठीक है, डेंसिटी, हाँ राइट। तो देखो चूंकि जनसंख्या का घनत्व एक अशोधित माप है, अतः कुल कृषित भूमि पर जनसंख्या के दबाव के संदर्भ में मानव भूमि अनुपात के बेहतर परिज्ञान के लिए कायिक और कृषि घनत्व ज्ञात किया जाता है, जो भारत जैसे विशाल कृषि जनसंख्या वाले देश के लिए सार्थक है। ये तो थोड़ी अपन कहते हैं ना क्वेश्चन की इमेज बनाई है, बाकी आगे और पढ़ेंगे अब इसमें। The density of population is crude measure, therefore to get a better insight into the human land ratio in terms of pressure of population on total uh, cultivable land. The physiological and the agriculture densities should be found out which are significant for a country like India having a large agriculture population. इसमें क्या क्या दोनों अलग अलग बता देंगे अपन। आप चाहो तो वो ना लिख के सीधा ये भी लिख सकते हो, वो अगर शुरुआती नहीं बात लिखते हो तो भी डायरेक्ट भी आपके मार्क्स मिल जाएंगे, लेकिन हाँ ठीक है, एक अच्छा ऑथेंटिक आंसर बन जाएगा तो आप इसको भी थोड़ा पहले वो लिखिए फिर ये लिख देना। कायिक घनत्व यानी फिजियोलॉजिकल डेंसिटी, इसमें क्या होता है, ये डेफिनेशन देखिए अपन इसकी, और विद फॉर्मूला ध्यान रखना, इसके साथ में फॉर्मूला भी लिखा है अपन ने, ठीक है, ये भी सूत्र भी आपको जरूर लिखना है। फिजियोलॉजिकल डेंसिटी बराबर टोटल पॉपुलेशन अपॉन, ये ओब्लिक का मतलब अपॉन है, ठीक है, इसका मतलब क्या हो जाएगा अपॉन, बटे में लिखना है इसको। तो देखो ये किसी क्षेत्र की कुल जनसंख्या और उस क्षेत्र के निवल कृषित क्षेत्र के अनुपात को प्रदर्शित करता है। कायिक घनत्व बराबर कुल जनसंख्या बटे निवल कृषित कृषि क्षेत्र, यानी कि it shows the ratio of the total population of an area to the net cultivated area of that area. तो फिजियोलॉजिकल डेंसिटी का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, total population upon net cultivable area. दूसरी एक कृषि घनत्व है, ये किसी क्षेत्र की कुल कृषि जनसंख्या और निवल कृषि क्षेत्र के अनुपात को दर्शाता है, ठीक है, यानी कि it shows the ratio of the total agriculture population to the net cultivated area of an area. Therefore formula क्या हो जाएगा, कृषि घनत्व बराबर कुल कृषि जनसंख्या बटे निवल कृषित क्षेत्र, यानी कि एग्रीकल्चर डेंसिटी बराबर total agriculture population upon net आपके नेट कल्टीवेबल एरिया, ये इसका फॉर्मूला बन जाता है। शानदार। फिर एक लाइन नीचे लिख देना कि कृषि जनसंख्या में कृषिक होते हैं, कृषि मजदूर होते हैं और उनके परिवार के सदस्यों को भी सम्मिलित किया जाता है इसके अंदर। हालांकि अपने ये लिख दिया कि ये सब हैं, लेकिन आप चाहो तो ये भी लाइन लिख देना कि इसके अंदर इसको भी शामिल किया जाता है। ये आप चाहो तो इसको नोट करके भी लिख सकते हो, थोड़ा अच्छा आंसर बन जाएगा इस वाली बात को ऐसे नोट करके और इसको लिख सकते हो, तो बहुत बढ़िया आंसर बन जाता है, उसमें भी थोड़ा इफेक्ट जाता है, अच्छा अच्छा रहेगा। Agriculture population include cultivators and agriculture labourers and their family members, ये भी सब इसके अंदर आ जाते हैं। तो बहुत ही तगड़ा क्वेश्चन आपके तैयार होके हो गया है। अगला है जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित करने के क्या क्या उपाय हो सकते हैं, स्पष्ट करो। आपसे ऐसे ऐसे क्वेश्चन जरूर आते हैं, आपसे कुछ सजेशन जरूर मांगते हैं, ठीक है, इस लेवल के ट्वेल्थ लेवल के ऊपर। तो what can be done to control population growth, clarify आपको करना है। तो भारत में 1921 के पश्चात जनसंख्या में निरंतर वृद्धि हो रही है, इसको नियंत्रित करने के लिए निम्न उपाय हो सकते हैं। Population has been increasing continuously in India after 1921, तो following measures can be taken to control it. कौन कौन से? पहला कि शिक्षा का प्रसार करना चाहिए। भाई जो लोग एजुकेशन जिसके पास में एजुकेटेड पीपल होंगे वो ज़्यादा पॉपुलेशन में विश्वास नहीं करते, वो दो बच्चों पे संतुष्ट हैं, ठीक है। तो इन्हें शिक्षा का प्रसार करना चाहिए, तो एजुकेशन शुड बी स्प्रेड होना एक तो मेन चीज़ यही है। दूसरा, सभी क्षेत्रों में परिवार कल्याण जैसे कार्यक्रमों की नवीन विधियों व महत्व को जनमानस तक प्रभावी तरीके से संप्रेषित किया जाना चाहिए। They the new methods and importance of program like family welfare in all area should be effectively communicated to the public. तब जाके बात बनेगी। लोगों को अवेयर करो कि ज़्यादा पॉपुलेशन से काम नहीं चलेगा, ज़्यादा पॉपुलेशन होगी तो आप उनकी देखभाल नहीं कर पाओगे, इतना खर्चा वह नहीं कर पाओगे, ये सब बातें समझानी पड़ेगी तो लोगों के दिमाग में चीज़ आ सकती है। तीसरी, विवाह के औसत आयु में वृद्धि करनी चाहिए। एवरेज आयु जो ट्वेंटी फर्स्ट हो सकता है उसको आगे बढ़ा दिया जाए तो भी थोड़ी होगा, कम होगी, तो संतानोत्पत्ति कम काल वो कम रह सके ताकि, ठीक है। तो the average age of marriage should be increased so that the time of child bearing can be reduced. चौथा, कृषि एवं औद्योगिक उत्पादन को बढ़ा बढ़ाना चाहिए। Agriculture and industrial production should be increased. प्रवास और आप्रवास से संबंधित नीतियों के निश्चित मापदंड बनाने चाहिए। There should be defined criteria for the policy related to migration and immigration. इन सब के ये कुछ पाँच छः बातें, कोई चार भी लिख दोगे तो काम चल जाएगा, ठीक है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन आपके बन के तैयार है। फिर है, भारत में जनसंख्या वृद्धि की विभिन्न जो प्रावस्थाएं हैं उनको लिखो। ये काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है। बस चार पांच जो प्रावस्थाएं हैं, मतलब पांच या चार फेज है, phase first, phase second, phase third, phase पढ़ेंगे। उनमें मेन चीज़ ये है कि आपको एक तो ईयर नहीं भूलना है। जैसे 1901 से लेके 1921, फिर 1921 से उन्नीस सौ इक्यावन, ठीक है, टाइम पर देख लो। फिर इक्यावन से इक्यासी है तो कंटिन्यू, लेकिन थोड़ा बीच में वो ध्यान रखना। और उन्नीस सौ इक्यासी इक्यासी के पश्चात अभी तक का जो है चार फेज है, ठीक है। तो आराम से याद कर लो, एक से इक्कीस यानी कि बीस साल ये हो गए, इक्कीस से इक्यावन तीस साल, यहाँ बीस साल है, यहाँ तीस साल है, ठीक है। और इक्यावन से बात करते हैं अपन इक्यासी में, यहाँ पर भी तीस साल है, और इक्यासी के बाद में तो खैर वो है ही चल रहा है, वो भी लगभग तीस चालीस साल ही है। तो लेकिन इस पर जाना नहीं है अपन को, लेकिन बेसिकली बीच का अंतर का गैप जरूर ध्यान रखना, ठीक है। एक क्या ध्यान रखना है कि यहाँ पर क्या क्या है कि यहाँ पर उच्च दर, उच्च जन्म दर है, मतलब जो जन्म दर है वो उच्च है, हाई है, और मृत्यु दर जो है वो क्या है, मृत्यु दर के दोनों ही उच्च है, हाँ उच्च ही मृत्यु दर है, दोनों ही हाई है। ये बड़ी चीज़ ध्यान ये रखना है। यानी जो फर्स्ट फेज है, फर्स्ट का मतलब जो हमेशा सब में हाई हो, ऐसा मान लो भाई, फर्स्ट जो प्रावस्था होती है, फेज फर्स्ट जो होता है, हमेशा अपन क्या कहते हैं, फर्स्ट कौन आता है, जो सब में हाई हो। तो इसमें आपके जन्म दर भी हाई रहेगी और मृत्यु दर भी हाई, मतलब birth rate and death rate दोनों हाई है। दूसरे में, दूसरे के अंदर उच्च जन्म दर और घटती मृत्यु दर, इसके ध्यान का नंबर दो है। इसमें बर्थ जन्म तो हाई हो रहा है, बर्थ रेट तो हाई है, उच्च है, लेकिन डेथ रेट कम है, ठीक। तीसरी की बात अगर अपन करें तो इसके अंदर उच्च जन्म दर एवं तेजी से घट, तेजी से घटती, वहां पर तो नॉर्मल है, यहाँ पर क्या था, यहाँ पर था steady growth of production due to high birth rate and declining death rate. इसमें डिक्लाइनिंग डेथ रेट है, मतलब घटती मृत्यु दर। एक तो घटना स्लोली घटना होता है, एक होता है तेजी से घटना, तो वो तीसरे के अंदर तेजी से घट रही है, ठीक है। और चौथी में, चौथी के अंदर तो दोनों ही घट रही है। तो बहुत आसान है, मैं ट्रिक बता देता हूँ।
वन टू थ्री और चार फेज है। फर्स्ट हमेशा कौन होता है? जो सब में हाई होता है, तो आराम से याद हो जाएगा। सेकंड के अंदर ये तो हाई है ये, थर्ड में भी ये हाई है। ये फर्स्ट वाली कौन है? ये जन्म दर है, बर्थ रेट, तीनों में बर्थ रेट हाई है, ठीक। बस यहाँ पर थोड़ी कम है, इसमें थोड़ी ज़्यादा है, मतलब कौन? जन्म, मृत्यु दर। ये जन्म दर है, ये मृत्यु दर है, यानी कि बर्थ रेट और डेथ रेट, ठीक है, बर्थ रेट और डेथ रेट, जन्म दर और मृत्यु दर। और नंबर चार में दोनों डाउन है, दोनों ही डाउन है, मतलब दोनों ही डिक्रीज है। बस आराम से याद हो जाएगा, कंफ्यूजन नहीं होना है। और 1901 से 21, हाँ वो भी ध्यान रखना, 1901 से 21 हो जाएगा, फिर आपके 21 से हो जाएगा इक्यावन, है ना, इक्यावन, और इक्यावन से हो जाएगा, देख लो 1901 से 21, हाँ 21 से इक्यावन ही है, इक्यावन हो जाएगा, और इक्यावन के बाद में इक्यावन से इक्यासी हो जाएगा, ठीक है, इक्यावन से हो जाएगा आपके इक्यासी, और इक्यासी के बाद में चल रहा है एटी वन से लेके, ये ज़रूर ध्यान रखना, बाकी कोई बड़ी चीज़ नहीं है। एक क्वेश्चन, आर्थिक स्तर की दृष्टि से भारतीय जनसंख्या को कितने वर्गों में बांटा जा बांटा गया है? तो into how many classes in Indian population divided in terms of economic status. तो इसमें एक तो था मुख्य श्रमिक, यानी कि मैन वर्कर, तो वह व्यक्ति जो एक वर्ष में कम से कम 183 या फिर छः महीने, लगभग वैसे छः महीने में 180 दिन ही होता है, लेकिन राउंड फिगर में या तो एक दिन मान लो चाहे छः महीने मान लो, अगर उसको काम मिल जाता है, ठीक है, तो मुख्य श्रमिक कहलाता है, ठीक है, और ये कार्यशील जनसंख्या कहलाती है। और इसमें पंद्रह से, अब दो बातें हैं, मुख्य श्रमिक भी यही है, मतलब ये मैन वर्कर भी यही होते हैं जिनको छः महीने या फिर वन एटी थ्री डेज काम मिल जाता है। और दूसरी बात, इनकी एज वो पंद्रह से उनसठ, मतलब साठ से एक कम, ये उनकी एज ग्रुप होती है। और इनको अपन क्या कहेंगे, कार्यशील, यानी कि इनको हम कहेंगे मैन वर्कर है ये, ऑल्सो वर्किंग पॉपुलेशन कहेंगे इनको, वर्किंग पॉपुलेशन मतलब ये है कि जिसको छः महीने वन एटी थ्री डेज काम मिल गया वो वर्किंग पॉपुलेशन कहलाती है, वो कार्यशील श्रमिक कहलाते हैं, ये ध्यान रखना एक बात। दूसरी बात, इनके जो उम्र होती है वो पंद्रह से फिफ्टी नाइन होती है, फिफ्टीन से फिफ्टी नाइन, ठीक है, टाइम पीरियड भी जरूर याद रखना है। दूसरा सीमांत श्रमिक, तो वह व्यक्ति जो एक वर्ष में वन एटी थ्री डे दिनों तक काम करता है और मतलब मात्र एक सौ तिरासी काम करता है, वो इसमें आता है। और 2011 की जनगणना के अनुसार 39.8, तो ये इसमें फ़र्क क्या रहा फिर, इसमें है कि 180 कम से कम इतना, लेकिन ये कि इतना तो करता ही करता है, इतना तो करता ही करता है, हो सकता है ज़्यादा भी हो। इसका रेशियो है 39.8% इन सीमांत का, यानी मार्जिनल वर्कर कितना है वो है 39.8% अकॉर्डिंग टू 2011। और वैसे भी आपको जितने भी आंकड़े लिखने हैं, जो भी डेटा लिखना है वो 2011 वाले लिखने हैं अपने कोई साल, ठीक है। फिर अश्रमिक नॉन वर्कर, इसमें वह व्यक्ति जो वर्ष भर अपनी आजीविका के लिए किसी न किसी प्रकार काम नहीं करता, कुछ भी नहीं करता, फ्री है ये, एकदम ठाला बैठा है, ये भरण पोषण के लिए दूसरों पर डिपेंड रहता है। और ऐसी पॉपुलेशन इंडिया के अंदर अभी भी साठ परसेंट है, ठीक है। ये होता है नॉन वर्कर, इनके पास कोई काम नहीं है, एकदम निठल्ले है ये, साठ परसेंट ऐसे लोग हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो इस तरीके से छोटा सा कैप्सूल था, कुछ बातें लास्ट में आपने फैक्ट वाली पढ़ी थी, इनको बड़े अच्छे ढंग से पढ़ लेना, जैसे मैंने ट्रिक आपको बताई है, इस ट्रिक को फॉलो करना। तो ये था अपना इंडिया पीपल एंड इकोनॉमी, जो भारत लोग और अर्थव्यवस्था जो बुक है उसका चैप्टर नंबर फर्स्ट शानदार तरीके से कंप्लीट, ठीक है।